प्राचीन भारत के इतिहास में अभी पिछले वीडियोज में हम लोगों ने विदेशी हमलों या विदेशी आकरांताओं के संदर में पूरी जानकारी ली विदेशी हमलों में इरानियों का हमला युनानियों का हमला और युनानियों के हमले का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा इसके संदर में पूरी जानकारी हम लोगों ने लिया आईए अब हम आज आप लोगों को बतलाते हैं दुती नगरी करांती नया विसे नया टौफिक आपके लिए दुती नगरी करांती हम बहुत पहले से आप लोगों को बतला रहे हैं कि पहली नगरी करांती इंडस बैली या सिंदुगाटी सब्धा के दौरान हुई थी इंडस बैली या सिंदुगाटी की सब्धा नगरी सब्धा थी नगरी सभता से हमारा आसे है जब तक उनके पास सर्पलस या अतिरेक संपत्या धन या उत्पादन नहीं होगा तब तक हमारा कनवर्जन नगरों की तरफ नहीं हो पाएगा आईसा बिसेश रहा जिसकी वजह से पर्थम नगरी करांत इंडस बैली या सिंदुगाटी सभता के दवरान होती है जिसे हम ब्रोंज या कांस यूगीन सभता के नाम से भी जानते हैं यानि ब्रोंज यानि ताबा यानि कौसा इन सब का रोल इंडसमेली या सिंदुगाटी सभता में विशेश रूप से रहा और आज हम पढ़ रहे हैं दूती नगरी क्रांती जिस तरह से प्रथम नगरी क्रांती सिंदुगाटी सभता के लिए जिम्मेदार अतिरिक्त उत्पादन या अतिरेक संपत्ति या सर्पलस रहा जिसकी वजह से प्रथम नगरी क्रांत सिंदुगाटी सभता के दवरान कुछ उसी तरह से दुती नगरी क्रांत में भी होता है जब तक सर्पलस या अतिरिक्त धन हमारे पास नहीं होगा तब तक नगरों का विकास नहीं किया जा सकता नगरों का उद्भव नगर प्रणाली की प्रक्रिया नहीं आ सकती है आईए हम परिछोप योगी दिष्टकोर से बात करें कि दुती नगरी क्रांत में भी कुछ बिसेश रहा जिस तरह से इंड़स्वैली में ताबे की भूम का महत्पूर्ण होने की वज़़ से उसे हम कांसे गिन उसी तरह से दुती नगरी क्रांत में लोहे का आगमन या आईरन एज महत्पूर्ण भूम का अधा करता है या निभाता है दुती नगरी क्रांत के लिए इस बात को भी हमें ध्यान में रखना है कि नगरी क्रांत कब होती है छठी सताब्दी इसापूर में होती है यानि उत्तरवाइदिक काल के दौरान या उत्तरवाइदिक काल के बाद नगरों का विकास होना प्रारंब होता है और हम इस तरह से कुछ नगरों के नाम भी आप को बतला सकते हैं जो की परिछाओं में पूछा जाता है आध्य नगर या प्रोटो सिटी आध्य नगर आध्य नगर से हमारा तात्पर है कि नगरी करण के पोहले यानि उत्तरवाई दिक्काल या छटी सताब्दी इसापूर के दावरान नगरों का उद्भव कैसे और कहां से और वे आस्थल हैं हस्तिनापूर और कौसामबी हस्तिनापूर और कौसामबी को हम प्रोटो या आध्य नगर के नाम से जानते हैं छटी सताब्दी इसापूर में गंगा गाटी में दुती नगरी करांति स्टार्ट होती है या प्रारंब होती है और दुती नगरी क्रांत में लोहे की महत्मूर भूमिका रही लोहे के आगमन से हमारे अंदर की कई तरह का बदलाओ या कई तरह का परिवर्टन आता है जैसे खेती या क्रिसी अग्रिकल्चर में एक नई क्रांटी आ जाती है हल के रूप में हम लोहे का प्रियोग करते हैं हम सैन्य विवस्था में सैन्य हथियारों में लोहे का प्रियोग करते हैं बनों की कटाई छटाई में आईरन या लोहे का प्रियोग करते हैं जिससे हम जंगलों की सफाई किये और वहाँ पर अच्छा खासा उत्पादन प्राव्रम्भ करते हैं अच्छा खासा उत्पादन से अत्रिक्त धन हमें मिला सरपलस हम आगे रहे और हम नगरों की तरफ या नगरों का विकास होता चला गया आईए हम परिच्छो प्योगी दिष्टकोंड से बात करें दुती नगरी करान्थ कभी स्टार्ट होती है च्छटी सताबदी ओसापूर में कहां स्टार्ट होती है गंगा गाटी में नगरी क्रांच सब्द का प्रयोग सर्प्रथम किस ने किया कहा किया अपनी पुस्तक दा अर्बन रियोल्यूशन में गाड़न चाइल ने नगरी क्रांच सब्द का सबसे पहले प्रयोग किया और गाड़न चाइल ने अपनी पुस्तक दा अर्बन रियोल्यूशन में सासक वर्ग की उपस्तिती को विशेश रूप से महत्मूर अस्थान दिया कि नगरों का विकास तभी होगा जब उसमें सासक की महत्मूर भूम क्या होगी इसके अलावा नगरों के विकास के लिए गाड़न चाइल ने अपनी पुस्तक दा अर्बन रियोल्यूशन में लेखन कला के विकास की भी महत्ता को दर्साया है मुद्रा का प्रचलन मुद्रा की भी महत्ता को भी गौर्डन चॉइल ने बतलाया स्टिल्प विवसाई की उपस्तिती क्रिशिकारियों में सरलंग यानि गौर्डन चॉइल ने जिन्होंने नगरी क्रांती सब्द का सबसे पहले प्रियोग अपनी पुस्तक दा आरबन रियोल्यूशन में किया इन सब तथ्यों को इन सब तथ्यों के माध्यम से सिद्ध किया कि छटी सताब्दी इसापूर में नगरों का विकास या नगरों का उद्भव या क्रांती हुई सामने आपके लिखा गया है पर्थम नगरी क्रांत सिंदुगाटी के समय यानि कांस हीगिन या ब्रौंजेज के समय होती है इसके बाद दूती नगरी क्रांत लौहीगिन या आईरनेज कभी कभी आपस यह भी पूछा जा सकता है कि जब पहली क्रांत इंडस बैली के दौरान और दूसरी क्रांत दूसरी क्रांती छटी सताब्दी सापूर्व यानि बैदिक काल बैदिक सभता या बैदिक काल ग्रामीर सभता थी ग्राम के बाद फिर नगरों का उद्धे हो रहा है यानि दुती नगरी क्रांती में महत्म पूर्ण भूम का लोहे की रही और तृती नगरी क्रांति यदि कभी आप से पूछा जाए तो आप इसका अंसर तुर्कों के आगमन के बाद तृती नगरी क्रांति भी संपन्न होती है तृती नगरी क्रांति कब होती है तुर्कों के आगमन के बाद तृती नगरी क्रांति दो हुआ करते थे एक का नाम है हस्तिनापूर और दूसरे का नाम है काश्वामबी प्रोटो यानि आद्य नगर दो हैं एक हस्तिनापूर और काश्वामबी अधिकांस्तिया पूछे गए हैं और है इसमें भी पूछे जाएंगे नगरों का जब विकास होता है चुकि महात्मा गौतम बुद्ध जी का भी पिरियट छंठी सताब्दी इसापूर में है तो बुद्ध कालिन नगर कौन कौन से बतलाए गए हैं एक है चमपा दूसरा है वाराणसी तिसरा है साकेत चौथा है राजग्रे पांचवा है स्रावस्ती और छठा है कौसामबे इसके अलामा गंगा घाटी में जब लोहे का आगमन हुआ जंगलों की सफाई हुई उस समय के जितने भी हिस्टोरिकल सौक्ष हैं वे भी इस बात को सिद्ध करते हैं कि अग्रिकल्चर से लोगों के अंदर आगे बढ़ने का सुवसर प्राप्त हुआ जिससे नगरों का विकास हुआ जैसे छठी सताब्दी इसापूर में क्रिसी पंचांग का आगमन होता है क्रिसी पंचांग छठी सताब्दी इसापूर में पांच मौसमों की बात की जाती है किस मौसम में कौन सी फसल बोई जाएगी पांच मौसम की बात की जाती है 27 नचछत्र 26 सताबदी इसापूर में क्रिसी आगरी कल्चर के डेवलप में महत्पूर भूम कtal निभाए सिल्प ब्यापार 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 धंधा इनकी एक सूची हमको प्राप्थ होती है कहां से जातक कथाओं में सेल्प ब्यापार ब्योसाय करने की हमको अच्ची आइडिया मिलती है इसके अलामा पाली वा प्राकृत ग्रंथों में पाली प्राकृत ग्रंथों में खेतों में अनका उत्पादन सरप्लस कैसे होगा इसके लिए इसके लिए खाद की बात की जाती है आज हम रासायनिक खाद का उपयोग किया करते हैं लेकिन उसमें पाली वो प्राकृत ग्रंत इस बात को सिद्ध कर रहे हैं कि खेतों अनका उत्पादन विश्यस रूप से कहने के लिए खाद का भी उपयोग किया जाता था व्यापार व्योशाय आपको मैं बहुत पहले बतला चुका हूं प्राचीन मुद्रा आहत हुआ करती थी आहत से हमारा तातपर है पंच मारग्ड आहत का मतलब है घाओ या निशान मुंद्रा का प्रचलन हो जाने से ब्यापार ब्योशाय की बढ़ोत्तरी होती है और ब्यापार ब्योशाय जब आगे बढ़ता है तो उससे स्वभाविक रूप से नगरों का विकास होगा बहुविद फसल दोहरा फसल चक्र यानि एक ही खेत में हम कई तरह के अंड का उत्पादन करते हैं दोहरा फसल चक्र बहुविद फसल इन सब के बावजूद कुछ इतिहासकार इस तरह के भी हैं जिन्होंने दुती नगरी क्रांति को किवल लोह यूगीन या लोहे की सरप्रमुक्तान दे करके सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तमाम तरह की आउधाराओं से भी दुती नगरी क्रांति को बतलाते हैं ऐसे विचारकों में ओनई सवबानबे में डीके चक्रवर्ती ने रोल आउफ आईरन जैसी पुस्तक में अपनी आउधारा व्यक्त की है तो हमारा कहने का तौत पर है कि दुती नगरी क्रांति छटी सताब्दी ईशापूर में होती है आईए हम वंडे गेम या एकदिशी परिच्छा या इससे अग्रतर की परिच्छाओं को ध्यान में रखते हुए आपसे बात करें प्रत्थम नगरी क्रांति सिंदु घाटी सभता के समय कांस युगीन हुआ करती थी दुती नगरी क्रांति छटी सताब्दी ईशापूर में होती है कहां होती है गंगा घाटी में होती है दुती नगरी क्रांति की खासियत क्या रही है लोह युगीन मानी गई है लोहे के आगमन से हमारे अंदर बहुत बड़ी बहुत बड़ा परिवर्तन होता है नगरी क्राज सब्त का प्रियोग सबसे पहले गौडन चॉयल ने किया कहां किया दा आरबन रिविलियोशन में किया प्रोटो या आद नगर कौन कौन से हैं एक है आपका हस्तिनापूर और एक है आपके कौसामबी बुद्ध कालीन नगर कौन कौन से बतलाए गए हैं बुद्ध कालीन नगरों की संख्या छे बतलाए गए हैं एक है चमपा एक है वारानसी एक है साकेत अगला है राजगरी स्रावस्ति और कौसामबी गंगा घाटी में छाटी सताब दीशापूर में धान के रुपाई की पधतियों की चर्चा की गई है इस तरह के साक्ष हमको गडवेरिया वापि प्रहवा से प्राप्त होता है तो लोहे के आगमन से एक नई करांती पिशेश करके अगरिकल्चर या कृसी ब्योशाय में होता है जिससे नगरों का विक्यास होता है और कुछ समय बाद में इनमें भी खटोतरी होती है और मौर्योतर काल पहुचते पहुचते नगरों का हरॉस्मेंट होता है फिर त्रिती नगरी करांती हमने आपको बतलाया तुर्कों के आगमन के बाद त्रिती नगरी करांती का भी आगमन होता है तो आज हमने आपको विशेश रूप से दुती नगरी करांती के संदर में हम पुना वंडे गेम या एकदिसी परिच्छाओं को ध्यान में रखते हुए हम उन सवालों के जबाब आपको दे रहे हैं जो आपकी परिच्छाओं में पूछा जा सकता है दुती नगरी क्रांथ सब्द का प्रियोग सबसे पहले गौर्डन चायल ने किया कहां किया दा अर्बन रियोलेशन में किया दुती नगरी क्रांथ कहां होती है गंगा घाटी में होती है दुती नगरी क्रांथ कब होती है छटी सताबदी इसापूर में होती है यदि प्रथम नगरी क्रांति कांसे गुइन थी तो दुती नगरी क्रांति को हम किसी युक के रूप में जानते हैं लौही गुइन या आईरनेज की रूप में और तुती नगरी क्रांति भारत में तुर्कों के आगमन के बाद होती है अच्छा दुती नगरी क्रांट को आगे बढ़ने में सबसे अच्छा सुवासर लोहे के आगमन, लोहे के आगमन से किसी में एक नया बदलाव आता है और दुती नगरी क्रांट के लिए अत्रिक्त उत्त बादन है यह रहा आपका दुती नगरी क्रांट से जुड़े हुए तमाम ठेट सारे सवालों के उत्तर और अगली वीडियो में हम इसी से जुड़ी हुई कुछ और चीजों की चर्चा करेंगे और ठीक है धन्यवाद झाल